नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। हम लोग विषय लेने वाले हैं Sameer wankhere बनाम nawab malik। बड़ी आश्चर्य की बात है कि nawab malik जो इतने अड़े हुए थे हर मामले में, रोज़ ट्वीट कर रहे थे, फेसबुक चला रहे थे और रोज़ बैठकर कुछ न कुछ बयान और स्टेटमेंट दे रहे थे। nawab malik ऐसा लग रहा था कि कोई उनको रोक नहीं पाएगा। हाई कोर्ट ने हाई कोर्ट में जब पिटीशन गई तो उस पिटीशन में हाई कोर्ट के आदेश के बावजूद उन्होंने हाई कोर्ट में पिटीशन Sameer wankhere के पिता ने लगाई थी और उन्होंने ये कहा था कि nawab malik जो उल्टा सीधा उनके परिवार के लिए कह रहे हैं, उनके परिवार को करप्ट कह रहे हैं, उनके परिवार को झूठा और ढोंगी कह रहे हैं, इनको रोका जाए। मेरे सर्टिफिकेट फर्जी बता रहे हैं, मेरे बेटे के सर्टिफिकेट फर्जी बता रहे हैं, मेरी जाति के ऊपर कमेंट कर रहे हैं, मेरी बेटी की जाति के ऊपर कमेंट कर रहे हैं और हमें मुसलमान बता रहे हैं। इनको रोका जाए। और करोड़ों रुपए की, वो डेढ़ करोड़ रुपए की लगभग का मुकदमा किया गया कि भाई ये डिफेमेशन ये कर रहे हैं परिवार का, इसलिए डिफेमेशन का पैसा दिया जाए। nawab malik कोर्ट में उपस्थित हुए। कोर्ट में आ, उन्होंने रिप्लाई दिया। उस रिप्लाई में उन्होंने कहा कि मैं सच बोल रहा हूँ। कोर्ट ने कहा affidavit पर बताओ। affidavit पर उन्होंने कुछ डॉक्यूमेंट लगाए। उन डॉक्यूमेंट्स पर कोर्ट ने कहा कि इनकी क्रॉस वेरिफिकेशन क्या है। क्रॉस वेरिफिकेशन के मामले में उन्होंने थोड़ा समय मांगा। कोर्ट ने उनको कहा, हालांकि Sameer wankhere के पिता को कहा कि भाई एक पब्लिक ऑफिसर है, पब्लिक ऑफिसर को क्रॉस चेक किया जा सकता है, उसके विषय में पब्लिक ओपिनियन रख सकती है। Sameer wankhere के केस में nawab malik से भी कहा कि आपके पास अथॉरिटी क्या है, आप जो भी बात कर रहे हैं बिना उसको क्रॉस वेरीफाई किए, बिना उस पर डॉक्यूमेंटेशन किए, बिना उसका सच जाने आपको नहीं बोलना चाहिए। आप जब उसका सच बिल्कुल एकदम एग्जैक्टली जान लें तो आप स्टेटमेंट दीजिए, लेकिन जब तक आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट के आधार पर बोल रहे हैं उसका क्रॉस वेरिफिकेशन नहीं हुआ है तो फिर आप नहीं बोल सकते। इसलिए रीस्ट्रेन का ऑर्डर किया था और ये कहा था कि आपको Sameer wankhere और उनके परिवार के खिलाफ रोका जाता है, आप वो ट्वीट बंद करिए। हालांकि उसी मामले में कोर्ट ने पहले भी कहा था कि आप रोज ट्वीट कर सकते हैं तो अदालत में क्यों नहीं आ सकते, अदालत में आकर जवाब दीजिए। रोज़ सवेरे उठते हैं और ट्वीट करते हैं, रोज़ सवेरे उठते हैं पब्लिक स्टेटमेंट देते हैं। मामला यहीं पर ये ऑर्डर करते हुए कि Sameer wankhere के पिता के खिलाफ, उनके परिवार के खिलाफ nawab malik नहीं बोलेंगे, और उनको भी कहा कि भाई पब्लिक है, इसको क्रॉस चेक करने का राइट है। इस मामले को चूंकि सिंगल जज की बेंच में था, उसको डबल बेंच में ले गए nawab malik।
Sameer wankhere के पिता ने भी इस पर असंतोष जाहिर किया और उन्होंने कहा कि भाई मैं नीचे की रूलिंग से अनसेटिस्फाइड हूँ, इसलिए आप चाहें तो नीचे की रूलिंग को आप ओवररूल कर सकते हैं, <clears throat> पुनः सुनवाई कर सकते हैं। कोर्ट में, कोर्ट ने उस पर डायरेक्शन दिया और डायरेक्शन पीछे वाला जो ऑर्डर था उसको डिसमिस करते हुए कोर्ट ने पुनः सिंगल बेंच को नई बातों के साथ भेज दिया। अब नई बातों के साथ मतलब नए सिरे से उसको सुनेंगे, उसको फिर से रिमांड कर दिया। लेकिन जो ऑर्डर सिंगल बेंच ने किया था कि Sameer wankhere के परिवार के खिलाफ nawab malik कोई स्टेटमेंट नहीं देंगे, वो ऑर्डर सस्टेन था, यानी कि वो ओवररूल नहीं हुआ। लेकिन nawab malik सुबह उठते और कहते मैं बिल्कुल झूठ नहीं बोल रहा हूं, और ये वो उन्होंने बोलना शुरू किया। Sameer wankhere के पिता ने जब कोर्ट के सामने था तो सिंगल बेंच में फिर से कहा कि भाई ये आपने रिस्ट्रेन का ऑर्डर कर दिया है, लेकिन ये लगातार बोल रहे हैं और चुप होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। इस मामले में Sameer wankhere के पिता की इस एप्लीकेशन को कंटेम्प्ट मानते हुए 6 तारीख को यानी कि 6 दिसंबर को कोर्ट ने सम्मन जारी किया था nawab malik को और nawab malik से जवाब मांगा, क्यों ना तुम्हारे खिलाफ कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग शुरू कर दी जाए। आपने हमारे आदेश को कंटेम्प्ट किया, हमारे आदेश के बावजूद आपने ट्वीट करना नहीं छोड़ा, हमारे आदेश के बावजूद आपने पब्लिक मीटिंग नहीं छोड़ी, आपने वानखेड़े परिवार के खिलाफ उल्टा सीधा बोलना नहीं छोड़ा, तो क्यों ना आपके खिलाफ कंटेम्प्ट का केस दाखिल हो जाए और कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग चलाई जाए। 3 दिन का समय दिया। nawab malik उपस्थित हुए। nawab malik ने आज कोर्ट में लिखित affidavit पर माफी मांगी, ऐसी रिपोर्टें आईं। और किस बात पर रिपोर्ट? क्योंकि कोर्ट का कंटेम्प्ट, आप Sameer wankhere के पिता के खिलाफ तो बोल रहे थे जैसे भी बोल रहे थे, लेकिन कोर्ट के खिलाफ आप लगातार बोल रहे हैं, यानी कि अब तो कोर्ट का ऑर्डर हो गया और कोर्ट ने अगर मना कर दिया, हाई कोर्ट ने मना कर दिया, उसके बावजूद आपको इतनी खुलबुलाहट है कि आप लगातार बोलते जा रहे हैं। आप देवेंद्र फडणवीस के खिलाफ बोल रहे हैं, आपके परिवार के, के खिलाफ देवेंद्र फडणवीस ने जब कहा कि प्रॉपर्टी खरीद ली गई है, आपने गुंडों की प्रॉपर्टी खरीदी, आपने बॉम्ब ब्लास्ट करने वालों की प्रॉपर्टियां खरीदी, यानी कि आप उस पर उन लोगों से मिले हुए थे जो पाकिस्तान भाग गए। पाकिस्तान जो भाग गए बम ब्लास्ट केस में, मुंबई बम ब्लास्ट में, उनकी प्रॉपर्टी आपने कैसे खरीद ली, यानी कि आपके सीधे लिंक है। देवेंद्र फडणवीस ने जब उसी हथियार का इस्तेमाल किया जो nawab malik कर रहे थे, बस इस फर्क इतना था कि nawab malik के हथियारों को कोर्ट ने झूठा माना था और <clears throat> Devendra Fadnavis तो डॉक्यूमेंट दिखा रहे हैं कि भाई इन्होंने लैंड परचेज की है। nawab malik की बेटी ने भी इस बात पर देवेंद्र फडणवीस के खिलाफ मुकदमा किया और ये कहा कि भाई देवेंद्र फडणवीस जी गलत बोल रहे हैं, देवेंद्र फडणवीस को ड्रग एडिक्ट्स कहने का समीर खान को कोई अधिकार नहीं है, क्योंकि समीर खान के खिलाफ कोई ड्रग का केस अभी प्रूफ नहीं हुआ है। लेकिन चार्जशीट तो शामिल हुई थी, कोर्ट में केस तो चल ही रहा है। अगर चार्जशीट शामिल हुई थी और पुलिस ने उनको ड्रग एडिक्ट्स मान लिया, पुलिस ने उनको मान लिया कि वो व्यापार करते हैं और पुलिस ने चार्जशीट लगाई, जैसी भी लगाई हो, कुछ कम ज़्यादा हो सकता है कि पढ़ने में समस्या रही हो क्योंकि वो कोई लीगल व्यक्ति नहीं है, वो चार्जशीट में उन्होंने कहा कि कहीं पर भी आ, ये चार्ज नहीं है कि हम ड्रग एडिक्ट्स हैं, लेकिन ड्रग्स का चार्ज तो लगा ही है, एनडीपीएस का मुकदमा तो लगा ही है। हालांकि अभी Sameer wankhere के खिलाफ जो कंबोज ने मुकदमा लगाया था वो मुकदमा भी रिमांड हो गया था और निचली अदालत ने उनको नोटिस जारी कर दिया था जिसमें उन्होंने जमानत करवाई है। मैं फिर से कहता हूं, जिसमें उन्होंने जमानत करवाई है वो छूट नहीं, वो डिफेमेशन का लंबा केस सौ करोड़ रुपए का जो दाखिल किया था लगभग, वो केस अभी चल रहा है। जमानत करवाना एक प्रक्रिया है, तब केस शुरू होगा, तो उन्होंने जमानत करवाई। अब nawab malik लगातार कुछ न कुछ किसी न किसी प्रकार के स्टेटमेंट देते ही रहते हैं। देवेंद्र फडणवीस जी के खिलाफ बोलने लग, बोलना शुरू कर दिया, लेकिन देवेंद्र फडणवीस जी भी उसी फील्ड से आते हैं, इसलिए उनके खिलाफ बहुत कुछ उनको नहीं मिला। पर मजे की बात तो यह है कि nawab malik ने माफ़ी मांगी और वो माफ़ी लिखित माफ़ी हाई कोर्ट में मांगी कि साहब भविष्य में मैं वानखेड़े परिवार के खिलाफ आधा शब्द इस्तेमाल नहीं करूंगा, कोई बात नहीं करूंगा, आपने जो रूलिंग दाखिल पा-, पारित की है उस रूलिंग का पालन करूंगा और भविष्य में भी इस प्रकार की कोई घटना नहीं होगी, ऐसा affidavit लगाना पड़ा nawab malik को। केस अभी चल रहा है। चूंकि वानखेड़े परिवार उस जजमेंट से सेटिस्फाई नहीं था और nawab malik भी सेटिस्फाई नहीं थे। nawab malik चाहते थे कि वो वानखेड़े परिवार के खिलाफ लगातार बोलते रहें, जो रिस्ट्रेन का ऑर्डर किया है उसको पस्त करना चाहते थे और दुनिया भर का जो कमेंट हाई कोर्ट ने किए थे nawab malik के खिलाफ, वो कमेंट को उन्हों-, उनको नागवार गुजरा और वो चाहते थे कि वो कमेंट उसमें से हटाए जाएं, ऑर्डर को बदला जाए। Sameer wankhere के पिता भी आ, इस बात को मानते थे कि नहीं, ये तो अगर, अगर रिस्ट्रेन नहीं किया, डिफेमेशन का केस नहीं लिया तो डिफेमेशन का केस होना चाहिए था और डिफेमेशन के केस के लिए हम गए थे, इसलिए उसको फिर से डिफेमेशन का केस मानते हुए सुना जाए। तो फिर अभी केस बरकरार है, डिफेमेशन का केस ही है। वो, अ, कैसे बचेंगे nawab malik वो अलग की बात है, लेकिन डिफेमेशन का केस दाखिल होते हुए जो रिस्ट्रेन किया गया था उस रिस्ट्रेन का उल्लंघन करने के जुर्म में उनको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का नोटिस दिया गया था। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के नोटिस में उन्होंने माफ़ी मांगी। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के केस में अगर माफ़ी भी मांग ली जाए कोर्ट से तो भी आवश्यक नहीं कि कोर्ट छोड़ देगा।
क्योंकि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मतलब है कि अगर कोई आपके खिलाफ बोले और आप माफ़ी मांग लें तो कैसे छोड़ दिया जाएगा। इसलिए अब कोर्ट तय करेगा उनकी, उनके लिखित माफ़ी के बाद कि वाकई में उनको माफ़ किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है, करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। लेकिन अभी उद्धव सरकार को ध्यान देना चाहिए कि उनका एक मिनिस्टर हाई कोर्ट के ऑर्डर को कहाँ से कहाँ लेकर जा रहा है और हाई कोर्ट के ऑर्डर को भी मानने को तैयार नहीं, उल्टे सीधे भाषण दे रहा है, तो फिर क्या उसका सोल्यूशन है, ये उद्धव सरकार को सोचना चाहिए। मुझे लगता है कि जिसको हाई कोर्ट के कंटेम्प्ट का नोटिस हो उसको क्या सरकार में रहने का अधिकार है? सरकार में अगर रहने का अधिकार नहीं है तो उद्धव सरकार उनको नोटिस क्यों नहीं करती? उद्धव सरकार ने उनको क्यों नहीं बोला कि भाई आप बीइंग ए मिनिस्टर ये नहीं कह सकते, क्योंकि being a minister high court ने भी यही कहा था कि आप मंत्री हैं, आप तो नेतृत्व कर रहे हैं और आपके ऊपर ये शोभा नहीं देता कि आप अनवेरीफाइड स्टेटमेंट दें और ऐसे हवा में स्टेटमेंट देते रहें, आप पे तो ज़्यादा जिम्मेवारी है। तो क्या उद्धव सरकार उनको नोटिस नहीं कर सकती, पता पूछ नहीं सकती कि भैया तुम्हारे ऊपर तो भार है सरकार का और तुम ही झूठ बोलोगे, तुम अगर उसको गलत तरीके से प्रेजेंट करोगे, कोर्ट कह रहा है मत बोलो फिर भी बोलोगे, तो फिर सरकार की छवि कहाँ जाती है? क्या सरकार गुंडों की सरकार मानी जाएगी? क्या वैसे चलेगी सरकार जैसे बाकी गुंडों की सरकारें चलती हैं? अब देखना यह है कि उद्धव सरकार nawab malik को कैसे लेती है, कैसे उनका, उनके साथ न्याय करती है और हाई कोर्ट आगे क्या डिसीजन करता है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।